हेलो गाइज, आज के हमारे इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। गाइज आप लोग rooter app में एचडी क्वालिटी की लाइव स्ट्रीम कैसे कर सकते हो, तो गाइज आज की वीडियो का ये टॉपिक है। अगर आप लोग लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो वो भी एचडी क्वालिटी में, तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर वीडियो कंप्लीट देख लेनी है। अगर आप लोग कोई भी स्टेप मिस कर देते हो तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर सारे स्टेप आपको देखने और समझने। और गाइज यहाँ पर अगर आप लोग अनलिमिटेड तरीके से कॉइन कमाना चाहते हो तो गाइज मैंने उस पर पहले से वीडियो बना दिए, आप लोग चाहो तो वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हो, आपको चैनल पर ज़रूर मिल जाएगी। तो गाइज यहाँ पर आप लोग rooter app में लाइव स्ट्रीम करके पैसे कैसे कमा सकते हो और साथ में आप लोग rooter app में एचडी क्वालिटी की लाइव स्ट्रीम कैसे कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को लाइव स्ट्रीम करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप लोगों के पास ये rooter app नहीं है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ से इसे DOWNLOAD कर लीजिए। और DOWNLOAD करने के बाद आपको सिर्फ अकाउंट उन्हीं नंबरों से बनाना चाहिए जिन नंबरों से आपका पेटीएम बना होना चाहिए। अदरवाइज आप लोग किसी और नंबर का यूज करते हैं तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं मिलेगा। तो गाइज आप लोगों को सिर्फ पेटीएम नंबर का यूज करना है। तो गाइज यहाँ पर हमारे अकाउंट बनाने की सारी डिटेल हो चुकी है। अब हम चलते हैं अपने वीडियो के टॉपिक की तरफ। और गाइज यहाँ पर आप लोगों को rooter app से संबंधित कोई भी डाउट है तो गाइज आप लोग वीडियो में कमेंट कर सकते हो, आप लोगों को मैं अगले वीडियो में इसका आंसर ज़रूर दूंगा। तो गाइज यहाँ पर आप लोग rooter app की लाइव स्ट्रीम देकर पैसे कैसे कमा सकते हो, तो गाइज मैंने उस पर पहले वीडियो बना दी है, आप लोग उस वीडियो को चेकआउट कर लेना। और गाइज यहाँ पर आप लोग rooter app में लाइव एचडी क्वालिटी में कैसे कर सकते हो, तो गाइज आप लोगों को सबसे पहले ये प्रॉब्लम आएगी कि आप लोग जो लाइव स्ट्रीम करते हो तो गाइज आप लोगों को उसकी क्वालिटी क्या रखनी चाहिए। अगर आप लोगों का नेटवर्क कम आता है तो गाइज यहाँ पर आप लोग बढ़िया से बढ़िया क्वालिटी स्ट्रीम कर सकते हो। तो गाइज आप लोगों को मैं सारे स्टेप बताता हूँ, आप लोग इसे फॉलो कर लेना। तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो तो गाइज अगर आप लोग rooter app से रियल में पैसे कमाना चाहते हो तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर प्लस वाले आइकन से लाइव स्ट्रीम करनी है। तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को सिंपल तरीके से प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद आपको स्ट्रीम पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लोग स्ट्रीम पर क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पर मेरा कुछ सेटिंग मांग रहा है, तो गाइज मैंने अलाउ कर दिया है। और गाइज यहाँ पर आप लोग जिस पर भी लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। अगर आप लोगों को यहाँ पर भी ना मिले गाइज तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर ढूंढ लेना है, आप लोग जिस पर भी लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो। गाइज मैं फ्री फायर की लाइव स्ट्रीम करता हूँ तो मैं यहाँ से फ्री फायर सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप लोग जिसे चाहो वहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो गाइज मैंने यहाँ पर फ्री फायर मैक्स सिलेक्ट कर लिया है।
और गाइज मैंने सारी लाइव स्ट्रीम की सेटिंग पहले वीडियो में बता दी है, आप लोग इस वीडियो के बाद में उस वीडियो को ज़रूर देख लेना, आप लोगों को सेटिंग नहीं करनी आती है। तो गाइज अब हम चलते हैं अपने एडवांस सेटिंग में। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पर स्ट्रीम क्वालिटी दिखाई देगी। तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को स्ट्रीम क्वालिटी अगर आप लोग 360p रखते हैं, अगर आप लोगों का नेटवर्क कम आता है तो गाइज यहाँ पर आप लोगों को एचडी क्वालिटी नहीं मिलेगी। आप लोगों का नेटवर्क थोड़ा सा तो बढ़िया होना चाहिए गाइज। अगर आप लोगों का नेटवर्क थोड़ा स्लो चलता है तो गाइज आप लोगों को 360p भी कर सकते हो। अगर आप लोग 360p भी करते हो तो गाइज आप लोगों को व्यूज ज़रूर आएंगे, आप लोग 360 भी कर सकते हो। अगर आप लोग एचडी क्वालिटी करना चाहते हो तो गाइज यहाँ पर आप लोग एचडी क्वालिटी करना चाहते हो तो गाइज आप लोगों का नेटवर्क अच्छा होना चाहिए। और गाइज आप लोगों का जो मोबाइल की जीबी भरी हुई है तो गाइज आप लोगों को सबसे पहले उसे खाली करना है। आप लोगों को खाली करने के लिए आपको अपने फाइल मैनेजर में चले जाना है और वहाँ से सारे ऐप्स को डिलीट मत करना है जिसे आप लोग यूज करते हैं। तो गाइज आप लोगों को उसे यूज करना है। और जो आप लोगों के लिए थर्ड पार्टी के ऐप हैं तो गाइज आप लोगों को उसे डिलीट कर लेना। अगर आप लोग डिलीट नहीं करते हो और आप लोगों की मेमोरी फुल है तो गाइज यहाँ पर आप लोग जब लाइव स्ट्रीम करोगे तो गाइज आप लोगों को लैग की प्रॉब्लम होगी। और गाइज यहाँ पर आप लोगों को जो यूजफुल ऐप है तो गाइज आप लोगों को उसे ही रखना है। तो गाइज यहाँ पर आप लोग एचडी क्वालिटी करने के लिए आप लोगों का नेटवर्क बढ़िया होना चाहिए। और गाइज आप लोगों को यहाँ पर 720p पर करते हो तो गाइज बढ़िया क्वालिटी नहीं आएगी, आप लोगों का नेटवर्क भी अच्छा होना चाहिए। अगर आप लोगों का नेटवर्क कम है तो गाइज आप लोग 480p तो कर लेना। और गाइज यहाँ पर आप लोगों का नेटवर्क बढ़िया है तो गाइज आप लोग 720p भी कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर आप लोग live stream HD quality में कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर हमारी वीडियो की सारी डिटेल हो चुकी है। और गाइज ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अगर आप लोगों ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को कर देना है लाइक, और चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर कर देना है सब्सक्राइब। और गाइज फिर मिलेंगे इसी प्रकार की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।